हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Deepak, new light with Deepak में आपका स्वागत है। आज हम लाभ और हानि का चौथा वीडियो लेकर आए हैं। इसमें हम ज्ञात करेंगे कि क्रय मूल्य कैसे निकाला जाता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चार सवालें हैं, इन चारों सवालों को आप अच्छे से देख लेंगे तो हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा कि क्रय मूल्य कैसे निकाला जाता है। <clears throat> पहला प्रश्न है, एक वस्तु को एक हज़ार दो सौ रुपये में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ होता है, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। तो देखिए, जब भी क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए कहा जाएगा तो एक फार्मूला आपको याद रखना है। क्रय मूल्य बराबर होता है विक्रय मूल्य गुणित सौ बटे सौ प्लस लाभ परसेंट, और अगर हानि हुई है तो सौ माइनस हानि परसेंट। बस यही एक फार्मूला होता है, क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणित सौ बटे सौ प्लस लाभ परसेंट। तो चलिए, विक्रय मूल्य कितना है, बारह सौ रुपये गुणित सौ लिख दीजिए, और नीचे क्या लिखेंगे, सौ प्लस लाभ परसेंट। लाभ परसेंट कितना है, बीस, तो सौ में बीस जोड़ोगे कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। ठीक है, तो जीरो से जीरो कट गया और बारह दहम्मा एक सौ बीस और सौ का दस में गुणा हो गया, क्या हो गया, एक हज़ार रुपये। तो आपका आंसर आ गया एक हज़ार रुपये। अगला प्रश्न है, एक वस्तु को तीन हज़ार रुपये में बेचा गया तो पचास परसेंट का लाभ हुआ, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। ठीक है, डायरेक्ट क्रय मूल्य ज्ञात करते हैं। सबसे पहले ऊपर लिखते हैं विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य कितना है, तीन हज़ार गुणित सौ, नीचे क्या लिखेंगे, लाभ हो रहा है, कितने कितने का लाभ हो रहा है, पचास परसेंट का लाभ हो रहा है, तो सौ में पचास जोड़ देंगे क्या हो जाएगा, एक सौ पचास। ठीक है, अब देखिए जीरो से जीरो कट गया, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह जीरो में जीरो, तो बीस का हमने सौ में गुणा कर दिया तो क्या आ गया, दो हज़ार रुपये। यानी वस्तु का क्रय मूल्य होगा दो हज़ार रुपये। एक वस्तु को तीन सौ पचास रुपये में बेचने पर तीस परसेंट की हानि हुई, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। देखिए यहाँ पर हानि हो रही है, तब भी हमको क्रय मूल्य निकालना है। तो क्रय मूल्य क्या होता है, क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणित सौ बटे सौ माइनस हानि परसेंट, यानी लॉस परसेंट। यानी हानि हो रहा है तो सौ में उस परसेंट को घटा देंगे, लाभ हो रहा है तो उसको जोड़ देंगे। ठीक है, विक्रय मूल्य कितना है, तीन सौ पचास, फिर आप सौ का मल्टीप्लाई सौ माइनस हानि परसेंट, तो हानि कितनी है, तीस की। ठीक है, तो आपका हो गया तीन सौ पचास गुणित सौ बटे सौ में तीस घटा दीजिए सत्तर।
तो जीरो से जीरो कट गया, सात पचे पैंतीस, पाँच का आपने सौ में गुणा किया, सौ पंचे पाँच सौ रुपये। तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? पाँच सौ। तो देखिए साढ़े तीन सौ में बिकी थी, तीस परसेंट की हानि हुई थी, तो इसका मतलब कि क्रय मूल्य ज़्यादा रहा होगा, तभी तो हानि हुई ना। तो पाँच सौ रुपये आया, बिल्कुल ठीक आया। अगला प्रश्न है, एक साइकिल को सात हज़ार दो सौ रुपये में बेचा गया, जिससे उस पर दस परसेंट का घाटा लग गया, क्रय मूल्य ज्ञात करो। डायरेक्ट क्रय मूल्य निकालते हैं, क्या लिखेंगे? ऊपर लिख देंगे विक्रय मूल्य कितना है, सात हज़ार दो सौ, फिर उसके साथ आपको गुणा करना है सौ का। नीचे क्या लिखना है, चूंकि घाटा लगा है दस परसेंट का, सौ में दस घटा दो, कितना लिखोगे? नब्बे। ठीक है, घाटा। अगर यही लाभ हुआ होता तो सौ में दस जोड़ देते तो एक सौ दस हो जाता, लेकिन घाटा लगा है तो सौ में इसको हमने घटा दिया। जीरो से जीरो कट गया, नौ आठ बहत्तर, नौ जीरो में जीरो, अस्सी का सौ में गुणा कितना आया आंसर? आठ हज़ार रुपये। ठीक, बहुत इजी है, बस आपको ध्यान रखना है कि क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणित सौ बटे सौ माइनस हानि परसेंट, और अगर लाभ हुआ है तो सौ प्लस लाभ परसेंट, बस। राहुल ने किसी वस्तु को खरीद कर सोनू को दस परसेंट लाभ पर बेचा। <clears throat> सोनू ने उसे रामू को बीस परसेंट लाभ पर बेचा। यदि रामू ने उसे छः हज़ार छः सौ रुपये में खरीदा हो तो बताओ राहुल ने वस्तु को कितने में खरीदा था। तो देखिए यहाँ तीन लोग हैं, कौन कौन है? ए, सॉरी, राहुल है, उसके बाद सोनू है, उसके बाद फिर से रामू है, यानी राहुल, सोनू और रामू, तीन लोग हैं। सबसे पहले राहुल ने खरीदा, सोनू को बेचा, फिर सोनू ने रामू को बेचा, और अंत में कह रहा है कि रामू ने इतने में खरीदा। तो खैर कोई बात नहीं है, आपको बताना है कि कितने में खरीदा था, किसने? राहुल ने। तो हम मान लेते हैं कि माना यक्स रुपए में खरीदा था। कौन? राहुल। माना यक्स रुपए में राहुल ने खरीदा था। अब आपको क्या करना है, डायरेक्ट लिखते हैं कि जब एक्स रुपए में खरीदा था और उसको बेच रहा है किस भाव से, दस परसेंट लाभ पर, तो आप क्या लिखोगे ऊपर, एक सौ दस बटे सौ। और फिर से यानी कि ये जो सोनू है ये बीस परसेंट लाभ पर बेच रहा है, यानी एक सौ बीस गुणित बटे सौ। और ये टोटल लास्ट में कितने में बिका, तो छः हज़ार छः सौ रुपये में बिका। तो किसने बेचा? सोनू ने बेचा छः हज़ार छः सौ में। खरीदा किसने? रामू ने खरीदा। तो अगर ये कह दे कि सोनू ने छः हज़ार छः सौ रुपये में बेचा तो राहुल ने कितने में खरीदा था, तो वही बात होगी जो बात ये है कि रामू ने छः हज़ार छः सौ में खरीदा, क्योंकि सोनू जितने में बेचेगा उतने में ही रामू खरीदेगा, है कि नहीं। अब देखिए जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, और आप काटना चाहें तो डायरेक्ट यहाँ से काटिए, ग्यारह इक्यानवे ग्यारह ग्यारह छः का छाछठ, और फिर डबल जीरो, बारह से काट दीजिए, बारह पंचे साठ और एक जीरो, यहाँ आया आपका यक्स और नीचे बचा है दस गुणित दस यानी कि सौ, तो सौ का गुणा हो गया पचास में, तो आंसर क्या आ गया, पाँच हज़ार रुपये। तो सबसे पहले राहुल ने कितने में खरीदा था, तो यहाँ मान लीजिए ये राहुल है, फिर राहुल ने बेचा, किसको बेचा, सोनू को, तो ये हो गया सोनू। फिर सोनू ने बेचा किसको, रामू को, तो ये हो गया रामू। अब लास्ट में पूछ रहा है कि राहुल ने कितने में खरीदा था, तो जितने भी स्टेप में जाएंगे आप वैसे करते चले जाएंगे, सवाल आपकी हल हो जाएगा। ए ने एक सामान को बी को दस परसेंट हानि पर बेचा, बी ने सी को दस परसेंट लाभ पर बेचा। यदि सी इसे ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये में खरीदा तो ए ने कितने में खरीदा था। तो यहाँ पे तीन लोग हैं, एक व्यक्ति है ए, एक व्यक्ति है बी और एक व्यक्ति है सी। मान लीजिए कि ए ने उस वस्तु को खरीदा था एक्स रुपए में, अब ए बी को बेच रहा है दस परसेंट की हानि पर, तो सौ में दस घट गया, क्या हो गया नब्बे, तो नब्बे बटे सौ, क्योंकि दस परसेंट की हानि भी बेच रहा है तो, तो वस्तु का नब्बे परसेंट ही तो होगा ना जितने में वो खरीदेगा बी। अब ये हो गया बी, बी ने सी को दस परसेंट लाभ पर बेचा, तो दस परसेंट लाभ पर बेचा मतलब सौ में दस जोड़ दीजिए, तो एक सौ दस और नीचे क्या लिखोगे सौ ही, और लास्ट में सी ने इसे ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये में खरीदा है। ठीक, अब इसको काट पीट दीजिए, जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, अब ग्यारह से ये डायरेक्ट कट जाएगा, ग्यारह इक्यानवे में ग्यारह, ग्यारह जीरो में जीरो, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, नौ से डायरेक्ट एक सौ आठ कट जाएगा, बारह नौइया एक सौ आठ होता है, है ना। तो ऊपर आपका क्या बचा यक्स, नीचे क्या बचा दस गुणित दस यानी कि सौ गुणित बारह यानी कि एक हज़ार दो सौ रुपये। बारह सौ रुपये में ए ने उस वस्तु को खरीदा था जिसे कि दस परसेंट के हानि पे पहले बेचा गया, बाद में दस परसेंट के लाभ पर बेचा गया, लास्ट में वो वस्तु ग्यारह सौ अट्ठासी में बिकी थी। तो खरीदी कितने में गई थी, बारह सौ रुपये में। ये प्रश्न आपको करना है और कमेंट बॉक्स में लिखना है कि इसका आंसर क्या आएगा। एक साइकिल का विक्रय मूल्य पंद्रह सौ रुपये है, इसका हानि परसेंट पच्चीस है, तो क्रय मूल्य ज्ञात करो। मतलब एक साइकिल को खरीद कर पंद्रह सौ रुपये में जब बेचा गया तो पच्चीस परसेंट की हानि हुई। बताइए कि साइकिल कितने में खरीदी गई थी। ठीक है, इसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। वीडियो कैसा लगा हमको बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए।